अंदर देखें हमने continuity का क्वेश्चन है और इसमें ए की वैल्यू फाइंड करनी है। अच्छा, अब इसमें देखें तो ये मेरे पास लेस देन है और ये ग्रेटर देन है। जहाँ लेस देन आएगी वहाँ पे हम लेफ़्ट हैंड साइड यूज़ करेंगे और जहाँ पे ग्रेटर देन आएगी वहाँ पे हम राइट हैंड limit यूज़ करेंगे और फिर हम दोनों को चेक करेंगे क्या इन दोनों को लेफ़्ट हैंड limit और राइट हैंड limit दोनों इक्वल हैं, तो इक्वल रखने के बाद फिर हम एक ही वैल्यू निकालेंगे। अच्छा, अब continuity के लिए पहला स्टेप ये होता है कि फंक्शन, पहला स्टेप जो होता है वो ये होता है कि फंक्शन डिफाइन है तो फंक्शन डिफाइन दिया हुआ है, ठीक है। स्टेप टू के अंदर ये होता है कि आपने बताना है कि limit एग्जिस्ट कर रही है तो limit भी एग्जिस्ट कर रही है, वजूद में है limit, थ्री अप्रोच कर रही है। और थर्ड स्टेप में हमने फिर अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, फर्स्ट और सेकंड स्टेप तो हमें क्लियर हो गया, अब हम थर्ड स्टेप की तरफ left hand limit, left hand limit, left hand limit में हम क्या करेंगे कि limit x approaches to three f of x और limit x approaches to three three और हमारे पास लेफ्ट हैंड limit है उसको हम एक्स स्क्वायर माइनस वन कर लेंगे। अब चूँकि लेफ्ट हैंड limit है तो हम यहाँ पे साथ नेगेटिव का साइन बता देंगे, जिससे हमें पता चल जाएगा कि ये लेफ्ट हैंड limit है। अब आप x की जगह क्या करोगे, सिंपल थ्री पुट कर दोगे, यहाँ पे ये नाइन माइनस वन आ जाएगा क्योंकि x की जगह हम थ्री पुट करेंगे तो ये नाइन माइनस वन आ जाएगा, तो एफ ऑफ थ्री मेरे पास कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा मेरे पास। अब इसी तरह से हम राइट हैंड limit लेंगे, राइट हैंड limit, अब राइट हैंड limit के अंदर हम क्या करेंगे, ये फंक्शन हमारे पास limit x approaches to three f of x और limit x approaches to three और मेरे पास क्या आएगा, टू ए एक्स आ जाएगा, और यहाँ पे छोटा सा साइन पॉजिटिव का डाल देंगे जिससे पता चल जाएगा कि ये राइट हैंड limit है। अब हम x की जगह क्या करेंगे, थ्री पुट करेंगे, तो जब इसकी जगह थ्री पुट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, सिक्स ए आ जाएगा, सिक्स ए आ जाएगा। अब देखें हम क्या करते हैं, लेफ्ट हैंड limit जो है that equals to right hand limit, ताकि हम ए की वैल्यू फाइंड कर सकें। तो यहाँ पे मेरे पास लेफ्ट हैंड limit का आंसर कितना आया, एट, राइट हैंड आंसर का आया सिक्स ए, तो ए मेरे पास क्या आ जाएगा, फोर ओवर थ्री आ जाएगा। तो ये था हमारा पहला क्वेश्चन। हमारे पास है, अब हमने बी की वैल्यू फाइंड करनी है और कं, है और कंटिन्यूस है ऑफ एवरी एक्स।
अच्छा, अब देखें यहाँ पे अगेन हमारे पास फंक्शन डिफाइन है और limit एग्जिस्ट कर रही है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, left hand limit, left hand limit क्या आएगा, limit x approaches to minus two और जी ऑफ एक्स और limit x approaches to minus two. अब लेस देन लेफ्ट हैंड है तो ये लेस देन वाली आएगी, दैट इज एक्स। अब एक्स की जगह यहाँ पे हम नेगेटिव का साइन लगाएंगे। अब एक्स की जगह हम क्या पुट करेंगे, माइनस टू। सो ये क्या आ जाएगा, माइनस टू आ जाएगा लेफ्ट हैंड limit में। अब नेक्स्ट हमारे पास राइट हैंड limit आ जाएगी। राइट हैंड limit में हम लिखेंगे limit x approaches to minus two g of x, limit x approaches to minus two और आ जाएगा हमारे पास function b x square, this one. अब हम यहाँ पे पॉजिटिव का साइन डाल देंगे, ठीक है जी। अब x की जगह आप क्या करोगे, नेगेटिव टू, तो ये आ जाएगा नेगेटिव टू और इसका स्क्वायर, तो ये मेरे पास क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा फोर बी बन जाएगा, फोर और बी। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, कंटिन्यूस चेक करने के लिए, फॉर कंटिन्यूस, कंटिन्यूस के लिए हम क्या करेंगे, left hand limit is equal to right hand limit. अब देखें लेफ्ट हैंड limit मेरे पास क्या आई थी, माइनस टू, राइट हैंड मेरे पास क्या आया, फोर बी, सो बी क्या आ जाएगा, माइनस वन अपॉन टू आ जाएगा। कहा हुआ है आप चेक करें, ये कंटिन्यूस है x, x equal to three. अच्छा, जब हम एक्स इक्वल टू थ्री को हम जब चेक करेंगे तो देखें अगर हम थ्री डायरेक्ट पुट करेंगे तो ये अनडिफाइंड हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि हमें इसको क्या करना पड़ेगा, सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। चलें सबसे पहले हम इस पर limit लगा लेते हैं, limit x approaches to three g of x और limit x approaches to three और x square minus nine over x minus three, ठीक है। अब हम डायरेक्ट limit नहीं पुट कर सकते, तो इसको करना क्या, क्या पड़ेगा, हमें इस पर सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। Limit x approaches to three, इसको हम लिख लेते हैं एक्स प्लस थ्री और एक्स माइनस थ्री और अपॉन में आ जाएगा एक्स माइनस थ्री, तो ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो मेरे पास क्या रह जाएगा, एक्स प्लस थ्री रह जाएगा। अब आप सिंपल जस्ट इसमें limit पुट कर दें, तो एक्स की जगह थ्री पुट करेंगे तो थ्री प्लस थ्री कितना आ जाएगा, सिक्स आंसर आ जाएगा इसका। ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इस पर भी हमने कंटिन्यूस चेक करना है at x is equal to two. Again हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर में टू नहीं पुट कर सकते, तो सबसे पहले हम इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक है। अच्छा जी, पहले limit t approaches to two, ये टी आएगा जी, और h of t और limit t approaches to two और ये आ जाएगा t square plus three t minus ten upon में आ जाएगा टी माइनस टू। ठीक है, अब इस पर आप सिंपल फैक्टर बना लें, limit t approaches to two, तो इसके जब फैक्टर बनेंगे तो ये आ जाएगा टी प्लस फाइव और टी माइनस टू, इसके सिंपल फैक्टर बनेंगे तो ये टी माइनस टू आ जाएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। अब आपने टी की जगह क्या करना है, टू पुट कर देना, तो टू प्लस फाइव आ जाएगा, तो ये सेवन इसका रिजल्ट आ जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है देखें, और यहाँ पे हमने कंटिन्यूस चेक करना है s is equal to one. चलें सबसे पहले हम लिखते हैं limit s approaches to one f of s is equal to limit s approaches to one और ये आ जाएगा s cube minus one over s square minus one. अब हम अगेन इसमें वन नहीं पुट कर सकते, ठीक है, अनडिफाइंड हो जाएगा, तो हम इसको क्या करते हैं, इस पर हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। हम पहले क्यूब का formula s minus one into s square plus s plus one और अपॉन में आ जाएगा s minus one into s plus one, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक है, अब आपके पास ये रह गया। अब इसके अंदर आप सिंपल जस्ट limit पुट कर दें, एस की जगह one plus one plus one upon में वन प्लस वन, तो ये क्या आ जाएगा थ्री अपॉन टू आ जाएगा। अगेन continuity हमने चेक करनी है, कंटिन्यूस चेक करना है at x is equal to four. सबसे पहले हम इसको लिखेंगे limit x approaches to four g of x और लिखेंगे limit x approaches to four और ये आ जाएगा x square minus sixteen upon x square minus three x minus four, तो हम ये लिख देंगे जी। ठीक है, अब हम इसको पहले सिंप्लीफाई कर लेते हैं। Limit x approaches to four, इसको लिख सकते हैं एक्स प्लस फोर और एक्स माइनस फोर, और ये जो नीचे वाला है इसको हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर, सॉरी इसको हम लिखेंगे x minus four, x minus four और एक्स प्लस वन, तो ये मेरे पास आ जाएगा। ठीक है, अब ये नेगेटिव से नेगेटिव अपना कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हम जस्ट इसके अंदर अब फोर limit पुट करेंगे, फोर प्लस फोर यानी एक्स की जगह फोर और यहाँ पे फोर प्लस वन, तो ये कितना आ जाएगा एट अपॉन फाइव आंसर है।